आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है। तो ट्रांसक्रिप्शन आपका जो है ये सेंट्रल डोगमा ऑफ लाइफ जो है उसका एक स्टेप है। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है डीएनए से आरएनए का जब फॉर्मेशन होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और ट्रांसक्रिप्शन का पूरा प्रोसेस एक एंजाइम होता है, उसका नाम है आरएनए पॉलीमरेज। ये पूरी रिएक्शन वो करवाता है। तो सबसे पहले डीएनए से डीएनए का फॉर्मेशन जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं रेप्लिकेशन। और फिर डीएनए से जब आरएनए का फॉर्मेशन होता है तो उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसक्रिप्शन। फिर आरएनए से प्रोटीन बनती है, आरएनए से प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है तो उसको बोलते हैं ट्रांसलेशन। फिर प्रोटीन से कोई एक करेक्टर या ट्रेट बनता है। तो ऐसे ये पूरा सेंट्रल डोगमा ऑफ लाइफ चलता रहता है। पूरा ये जो प्रोसेस है यहाँ से डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन, इस पूरे प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं सेंट्रल डोगमा ऑफ लाइफ। तो अब आपका डीएनए है, ये जैसे डीएनए है, अब इसका अगर रेप्लिकेशन होना है तो पूरे डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, शुरुआत से आखिरी तक का पूरा डीएनए एक से दो हो जाता है। अगर ट्रांसक्रिप्शन होना हो तो ट्रांसक्रिप्शन में आपका केवल एक पर्टिकुलर कोई पार्ट होगा, उसी का ट्रांसक्रिप्शन होगा, क्योंकि एक बार में एक ही टाइप के तो प्रोटीन बनाएंगे। जो करेक्टर एक्सप्रेस करना है हमें उसकी प्रोटीन सिंथेसिस करेंगे। प्रोटीन सिंथेसिस से पहले हमें आरएनए बनाना होता है। तो अगर देखा जाए तो ट्रांसक्रिप्शन कंप्लीट पूरे डीएनए का नहीं होता है, एक बार में कुछ ही पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन होता है, उससे प्रोटीन बनती है और प्रोटीन से कोई करेक्टर एक्सप्रेस होता है। मतलब एक जीन का ट्रांसक्रिप्शन होता है। जीन का मतलब डीएनए का ऐसा सेगमेंट जो ऐसी प्रोटीन बनाए उससे कोई एक करेक्टर एक्सप्रेस हो। तो ट्रांसक्रिप्शन की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी आपको कि डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन, आरएनए में मेनली एमआरएनए बनते, सो सारे टाइप, सारे जितने भी टाइप हैं आरएनए के इसी से ही बनते हैं, ट्रांसक्रिप्शन से ही। तो डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। ट्रांसक्रिप्शन डीएनए के एक पर्टिकुलर पार्ट का होता है। तो ये यहाँ पे लिखा है occurs for some part of DNA और जीन। ये पूरा डीएनए है, इसी, इसके किसी पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन होगा, पूरे कंप्लीट पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन एक साथ में नहीं होता है। अब ट्रांसक्रिप्शन जो आपकी सेल साइकिल होती है, सेल साइकिल में ट्रांसक्रिप्शन आपका सेल साइकिल की स्टेजेस होती हैं G one S G two M, ये चार स्टेज हैं आपकी सेल साइकिल की। इनमें ट्रांसक्रिप्शन कहाँ कहाँ होता है, तो जी वन में भी ट्रांसक्रिप्शन हो सकता है और जी टू में भी ट्रांसक्रिप्शन हो सकता है। और डीएनए का रेप्लिकेशन केवल सिंथेसिस फेज में होता है। ये आप लोग वहाँ पढ़े थे सेल साइकिल में, वहाँ पढ़े होंगे कि जो डीएनए का रेप्लिकेशन होता है वो केवल कहाँ होता है, सिंथेसिस फेज में होता है। सिंथेसिस फेज क्या है, ये सेल साइकिल का एक स्टेप है। तो ये यहाँ पे लिखा है in one cell cycle transcription can occur multiple time but DNA replication one time in a cell cycle. एक सेल साइकिल में ट्रांसक्रिप्शन तो कई बार हो सकता है, लेकिन जो आपका रेप्लिकेशन है वो केवल एक ही बार होगा। आगे का देखते हैं ट्रांसक्रिप्शन का मीन क्या है। Making copy of information of DNA. जो डीएनए की है उसकी कॉपी ही तो इसमें बनाते हैं, डीएनए से आरएनए बनाते हैं, डीएनए से आरएनए बनाएंगे, डीएनए, डीएनए पे सारे करेक्टर की इन्फॉर्मेशन है, उनसे आपको कोई एक करेक्टर एक्सप्रेस करना है तो उससे आरएनए बना लेंगे। तो वही आपका ट्रांसक्रिप्शन का मेन मीन क्या है, making copy of information of DNA, only difference in place of T, T मतलब थायमीन, यू इज प्रेजेंट। देखो जो आपका डीएनए होता है उसमें नाइट्रोजनस बेस कौन कौन से होते हैं, A T G C, adenine, thymine, guanine, cytosine, ये होते हैं। और आपका जो आरएनए होता है उसकी लैंग्वेज क्या होती है, देखो डीएनए की लैंग्वेज ए टी जी सी है और आरएनए की लैंग्वेज क्या होती है आपकी ए यू जी सी, उसमें थायमीन की जगह पे आपका यूरेसिल होता है। तो जब कॉपी बनेगी तो जहाँ जैसे डीएनए से जब आरएनए बनेगा तो उसमें डिफरेंस केवल इतना होगा, जहाँ पे उसमें टी आ रहा होगा डीएनए में वहाँ पे आरएनए में यू आएगा, थायमीन के स्थान पे यूरेसिल आएगा इसमें आपका। जैसे ट्रांसक्रिप्शन का मतलब ही है कि स्क्रिप्ट चेंज हो जाना। जैसे देखो एक बता रहे हैं एग्जांपल हम आपको, जैसे आपको आम लिखना है, जैसे आम ऐसे हिंदी में लिख दिए हम आम, और ये ऐसे इंग्लिश के वर्ड्स में लिखे हैं तो ये इंग्लिश वाली लिपि में लिखा है, लिपि मतलब स्क्रिप्ट में, और ये जो आपका है हिंदी की लिपि देवनागरी लिपि में लिखा है, लेकिन लिखा दोनों आम ही है। अब इससे प्रोटीन जब बनेगी, अगर इसको मैंगो लिख दें तो ये मान लो इससे प्रोटीन बन जाएगी, तो इस वाले आम से इस वाले आम में ऐसे लिखना, ये क्या है आपका ट्रांसक्रिप्शन है। मतलब डीएनए की लैंग्वेज जो है ए टी जी सी को ए यू जी सी में लिखना, ए टी जी सी को ए यू जी सी में लिखना, यही आपका क्या है ट्रांसक्रिप्शन है। तो यहाँ ट्रांसक्रिप्शन का आपको मीन समझ में आ गया होगा। ट्रांसक्रिप्शन होता कहाँ है सेल साइकिल में, जी वन फेज़ में भी होता है, जी टू में भी होता है, और रेप्लिकेशन केवल एस फेज़ में होता है। अब जो आपका ट्रांसक्रिप्शन है इसकी लोकेशन देखेंगे, सेल में होता कहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन है, तो यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस के अंदर होता है आपका ट्रांसक्रिप्शन, और जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है उसमें न्यूक्लियस होता ही नहीं है, तो उसमें कहाँ होता है, साइटोप्लाज्म में। और जो बैक्टीरिया मतलब प्रोकैरियोटिक सेल हैं उनमें ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन कपल्ड होता है। ट्रांसक्रिप्शन मतलब डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन, ट्रांसलेशन मतलब आरएनए से प्रोटीन का फॉर्मेशन, तो ये दोनों एक साथ में देखे जा सकते हैं कहाँ, प्रोकैरियोटिक सेल में। और यूकैरियोटिक सेल में एक साथ में क्यों नहीं देखे जा सकते हैं, क्योंकि जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो न्यूक्लियस के अंदर होता है, आरएनए वहाँ बनता है, फिर आरएनए वहाँ से बाहर जाता है, और प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस है आपका ट्रांसलेशन है वो कहाँ पे होता है, वो होता है राइबोसोम पे। तो राइबोसोम न्यूक्लियस के बाहर हैं, एट्टी एस वाले राइबोसोम न्यूक्लियस के बाहर हैं, तो प्रोटीन सिंथेसिस बाहर चलती है, इसीलिए यूकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन एक साथ में नहीं होता है। बट जो आपकी प्रोकैरियोटिक सेल हैं, जो प्रिमिटिव सेल्स हैं, जैसे बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये सब सेल्स हैं, इनमें ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन कपल्ड हो सकता है। कपल्ड का मतलब एक साथ में दोनों हो सकते हैं। ओके, तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल एंजाइम कौन सा है ये पहले ही बता चुके हैं, DNA dependent RNA polymerase. RNA polymerase पूरा ट्रांसक्रिप्शन कराता है। ये पूरा प्रोसेस कैसे चलता है वो सब इस वीडियो में देखेंगे अभी। ये यहाँ पे लैंग्वेज लिखी है, डीएनए की लैंग्वेज क्या है, एटीजीसी, इसको आरएनए की लैंग्वेज में चेंज कर देना है एवी एयूजीसी में। अब जो आपका डीएनए का रेप्लिकेशन होता है वो हमेशा five prime to three prime होता है, five prime to three prime होता है। तो डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है और उसके केवल एक ही स्टैंड से आरएनए का फॉर्मेशन होता है। डीएनए के एक ही स्टैंड से आरएनए का फॉर्मेशन होता है, दोनों स्टैंड से फॉर्मेशन नहीं होता, केवल एक ही स्टैंड टेम्पलेट के जैसा बिहेव करता है, उसे आरएनए का फॉर्मेशन हो जाता है और आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है। ऐसा क्यों होता है ये भी अभी आपको बताएंगे आगे वीडियो में। तो इतना हम लोग जान लिए कि इसके लिए एंजाइम कौन सा रिस्पॉन्सिबल है, DNA dependent RNA polymerase enzyme. और इसका रेप्लिकेशन जो इसका ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस है वो हमेशा five prime to three prime होता है। मतलब जो डीएनए के दो स्टैंड हैं, एक होगा उसमें five prime to three prime, एक होगा three prime to five prime. तो आपका जो डीएनए का strand three prime to five prime वाला होगा उस पर five prime to three prime वाला आरएनए बनेगा। तो केवल एक ही स्टैंड पे आरएनए का फॉर्मेशन होता है। डीएनए के स्टैंड तो दो होते हैं, लेकिन फॉर्मेशन आरएनए का एक ही स्टैंड से होता है, क्योंकि डीएनए डबल स्टैंडर्ड है और आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है। अब ये ऐसा ही क्यों होता है कि एक ही स्टैंड पे ट्रांसक्रिप्शन क्यों क्यों होता है? ये यहाँ पे लिखा है why both strand not show transcription, दोनों स्टैंड ट्रांसक्रिप्शन क्यों नहीं शो करते हैं? डीएनए के जो दो स्टैंड हैं दोनों स्टैंड ट्रांसक्रिप्शन शो क्यों नहीं करते हैं? ये क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं, why during transcription only one strand of DNA is used for RNA synthesis, केवल एक ही स्टैंड डीएनए का क्यों आरएनए बनाता है? तो देखो ये डीएनए के दोनों स्टैंड हैं, मान लो ये five prime to three prime वाला है, ये three prime to five prime वाला है। अगर दो देखो अगर दोनों से बन रहा है, ये दोनों से यहाँ पे बना के दिखाया हमने, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, केवल एक से ही बनता है। ये एक से ही क्यों बनता है? देखो यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है, if transcription occurred at same time for both strand then double stranded RNA form हो जाएगा। अगर दोनों स्टैंड से एक एक आरएनए बन बनेगा तो जो आरएनए आरएनए बन जाएगा दोनों स्टैंड से एक एक, उससे फिर दोनों स्टैंड एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, एक ये RNA, RNA one, RNA two दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, तो इनमें पेयरिंग हो जाएगी और ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए का फॉर्मेशन कर लेंगे, जिससे कोई प्रोटीन कोड नहीं हो पाएगी। ये सेंट्रल डोगमा ऑफ लाइफ जो है उसके अगेंस्ट हो जाएगा, तो प्रोटीन कोई नहीं बनेगी। तभी ये नेचर इसका ऐसा होता है कि उसका एक ही स्टैंड प्रोटीन बनाता है। एक रीजन इसका और है, if transcription of both strand occur at different time then two different protein form, this will complicate gene expression machinery. ये भी अगर अलग अलग बने दोनों से स्टैंड, मान लो वो फ्यूज आपस में ना हो, डबल स्टैंड आरएनए ना बनाए, फिर भी दो अलग अलग टाइप की प्रोटीन बन जाएंगी उस जीन से, तो भी दिक्कत हो जाएगी। तो तभी एक ही स्टैंड का ट्रांसक्रिप्शन होता है। तो डीएनए के दो स्टैंड होते हैं, उसके three prime to five prime वाले स्टैंड से five prime to three prime वाला आरएनए का फॉर्मेशन होता है। आरएनए का फॉर्मेशन हमेशा कैसे होता है? Five prime to three prime direction में होता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा why both strand not show transcription. अब हम लोग देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। अब जैसे ये आपका डीएनए है, इस पर छोटे-छोटे डीएनए के सेगमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। तो जीन का ही ट्रांसक्रिप्शन होता है। इससे कोई करेक्टर एक्सप्रेस करना है, कोई एंजाइम बनाना है सेल को, तो उतने ही पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा, उससे आरएनए बन जाएगा, फिर आरएनए से आगे चल के प्रोटीन बन जाएगी। तो डीएनए पे छोटी-छोटी ट्रांसक्रिप्शन यूनिट इस पर होती हैं, उन्हीं का ट्रांसक्रिप्शन होता है। तो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में क्या-क्या प्रेजेंट होता है, ट्रांसक्रिप्शन कैसे होता है? ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में तीन पार्ट होते हैं, एक प्रमोटर साइट और एक स्ट्रक्चरल जीन और एक टर्मिनेटर। मतलब जो ट्रांसक्रिप्शन आपका है वो प्रमोटर साइट से स्टार्ट होगा और स्ट्रक्चरल जीन का पूरे ट्रांसक्रिप्शन होगा, और टर्मिनेटर साइट पे जब आपका आरएनए पॉलीमरेज पहुंचेगा तो वहाँ पे इसका एंड हो जाएगा। तो देखते हैं ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट पे कैसे डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन होता है आरएनए में। तो ये यहाँ पे लिखा है ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट जो है it is independent functional unit. जो ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है आपकी वो इंडिपेंडेंट फंक्शनल यूनिट है डीएनए की। ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है क्या? ये पूरा आपका डीएनए है, इस पर छोटी-छोटी क्या पाई जाती हैं? ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट, मतलब जो जीन होते हैं उन्हीं का ट्रांसक्रिप्शन किया जाता है। उससे कोई करेक्टर एक्सप्रेस किया जाएगा, डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन, प्रोटीन वही आपका जो करेक्टर बनाना है वो बना देगी। अब ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है उसके तीन पार्ट है, उसमें एक प्रमोटर साइट है, एक स्ट्रक्चरल जीन है और एक टर्मिनेशन साइट है। तो प्रमोटर साइट का काम क्या होता है? उस वो प्रमोटर साइट ऐसा डीएनए सीक्वेंस होता है जहाँ से आरएनए पॉलीमरेज आपका बाइंड करता है। आरएनए पॉलीमरेज ही तो आपका ट्रांसक्रिप्शन करवाता है, मतलब डीएनए से आरएनए बनाता है, ये एंजाइम है आपका। और जो स्ट्रक्चरल जीन है ये आपका क्या करता है? स्ट्रक्चरल जीन ऐसा सीक्वेंस होता है जो एमआरएनए का फॉर्मेशन करता है। The sequence of DNA which forms mRNA. ये स्ट्रक्चरल जीन टर्मिनेशन का काम क्या होता है? इनहिबिट ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस। ये जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस है उसको इनहिबिट करता है कौन? टर्मिनेशन साइट जो आपकी होती है। अब देखिए ये आपका यहाँ पे बना है डीएनए, ये यहाँ से बैक हो गया। ये जो आपका डीएनए है ये आपका डीएनए का एक स्टैंड है और ये नीचे वाला आपका दूसरा स्टैंड है।
ऊपर वाला strand five prime to three prime है, इसको हम लोग बोलेंगे सेंस स्टैंड, कोडिंग स्टैंड और प्लस सेंस स्टैंड। और जो आपका आरएनए का फॉर्मेशन होता है वो हमेशा किस पे होता है, टेम्पलेट स्टैंड पे। तो जो आपका three prime to five prime वाला डीएनए का स्टैंड है, ये नीचे वाला जो है three prime to five prime, तो आरएनए की सिंथेसिस किस पे होगी, इसी पे होगी। तो इसकी ये प्रमोटर साइट है, यहाँ से आपका आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा, फिर इस वाली स्ट्रक्चरल जीन वाली साइट पे जो प्रेजेंट है उसका कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए बन जाएगा। इस पे जैसे एटीजीसी प्रेजेंट है तो ये डीएनए की लैंग्वेज में लिखा है, अब इसको आरएनए की लैंग्वेज में चेंज करेगा, आरएनए पॉलीमरेज न्यूक्लियोटाइड को जोड़ेगा, तो ये यू ए सी जी का आपका five prime to three prime RNA का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये इसकी प्रमोटर साइट है, ये स्ट्रक्चरल जीन है और ये आपका आगे इसमें टर्मिनेटर टर्मिनेटर साइट है। यहाँ से आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा, फिर यहाँ से यहाँ तक के पार्ट को ये ट्रांसक्रिप्ट करेगा, डीएनए से आरएनए बनाएगा, फिर यहाँ जब पहुँचेगा आरएनए पॉलीमरेज तो ट्रांसक्रिप्शन बंद हो जाएगा। तो इसके दोनों स्टैंड हैं, आरएनए का फॉर्मेशन होगा किस स्टैंड पे, आपके टेम्पलेट वाले स्टैंड पे। इसको एंटी सेंस स्टैंड या माइनस सेंस स्टैंड भी बोलते हैं। तो ऐसे आपका क्या होगा, ट्रांसक्रिप्शन होगा। अब देखते हैं और जो आपका सेंस वाला स्टैंड है, coding strand similar to RNA, ये कोडिंग स्टैंड आरएनए के सिमिलर होता है। टेम्पलेट स्टैंड क्या होता है, which use to make RNA. Template strand वही three prime to five prime वाला, इसी पे आपका आरएनए का फॉर्मेशन होता है। जो promoter is located five end of coding strand, जो प्रमोटर होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, कोडिंग स्टैंड के फाइव डैश पे। कोडिंग स्टैंड मतलब ऊपर वाला जो है उसके नीचे वाला जो आपका है स्टैंड वो टेम्पलेट स्टैंड है, ऊपर वाले को बोलते हैं कोडिंग स्टैंड। तो कोडिंग स्टैंड के फाइव, इसका तो फाइव प्राइम ही हुआ ना, जो आपका टेम्पलेट है उसके थ्री प्राइम पे प्रमोटर प्रेजेंट है। अगर उसकी लैंग्वेज में कहें तो promoter is located five prime end of coding strand. अगला पॉइंट इसमें है terminator is located three prime end. जो टर्मिनेटर होता है वो किस पे प्रेजेंट होता है, थ्री प्राइम एंड पे आपका प्रेजेंट होता है। किसके थ्री प्राइम एंड पे, जो आपका कोडिंग स्टैंड है उसके ऊपर वाले के, लेकिन डीएनए जो आरएनए का सिंथेसिस है वो टेम्पलेट स्टैंड पे होता है। ये आपका सेंस कोड सेंस वाला स्टैंड है, उसकी लैंग्वेज में बताया गया है। अब कॉन्सेप्ट ऑफ अप स्ट्रीम वाला कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट क्या है, position of promoter fixed with coding strand. जो पोजीशन है प्रमोटर की वो फिक्स होती है, अप स्ट्रीम मतलब ऊपर वाला जो स्टैंड होता है उसके हिसाब से। तो ऊपर वाला जो कोडिंग स्टैंड है उसका फाइव प्राइम होगा और जो नीचे वाला टेम्पलेट है उसका थ्री प्राइम होगा। डीएनए का, डीएनए से आरएनए जो बनेगा वो हमेशा बनेगा टेम्पलेट स्टैंड पे, लेकिन प्रमोटर साइट कोडिंग स्टैंड के फाइव प्राइम पे ही तो होगी, यहाँ पे होगी। तो ये वही यहाँ पे लिखा है। प्रोकैरियोटिक में जो प्रमोटर साइट होती है उसको प्रिबनाउ बॉक्स बोलते हैं, कुछ ऐसा सीक्वेंस वहाँ पे होता है न्यूक्लियोटाइड्स का, उसको प्रिबनाउ बॉक्स बोलते हैं। Eukaryotes में इसको प्रमोटर साइट को टाटा बॉक्स या होंग होंगनेस बॉक्स भी बोलते हैं। तो ये आपका यहाँ से हो गया। अब हम लोग देखेंगे प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन।
अभी तो अभी तक तो जनरल वाला देखे हैं कि ट्रांसक्रिप्शन कैसे होता है और कौन से स्टैंड पे ट्रांसक्रिप्शन होता है। अब पूरा डिटेल में देखेंगे ट्रांसक्रिप्शन पूरा प्रोसेस कैसे होता है, Prokaryotes में कैसा होता है, Eukaryotes में कैसा होता है। तो पहले हम लोग ट्रांसक्रिप्शन इन Prokaryotes देखेंगे। तो ये कराता कौन है? RNA polymerase, DNA dependent DNA dependent RNA polymerase होगा। ये यहाँ पे गलत लिखा है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज होगा। आरएनए पॉलीमरेज के तीन टाइप हैं, RNA polymerase first, RNA polymerase second, RNA polymerase third. जो आपका आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट है वो आरआरएनए का फॉर्मेशन करता है, जो आपका आरएनए पॉलीमरेज सेकंड है वो एमआरएनए का फॉर्मेशन करता है, जो आरएनए पॉलीमरेज थर्ड है वो आपका टीआरएनए का फॉर्मेशन करता है। बाकी और भी होते हैं आरएनए के type, H N R N A, S N R N A, वो सब भी होते हैं, वो आपको यहाँ नहीं देखने हैं। जो आरएनए पॉलीमरेज है आपका वो क्या है, एक होलो एंजाइम है। अब देखो जो आपका आरएनए पॉलीमरेज है, जब इसको स्टार्ट करना होता है, इसको प्रमोटर साइट से जुड़ना होता है, तो इससे एक सिग्मा फैक्टर जुड़ता के है, तब ये ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट कर पाता है, तब ये इनिशिएशन करता है ट्रांसक्रिप्शन का। RNA polymerase mainly catalyse elongation. जब यहाँ से देखो आरएनए पॉलीमरेज से सिग्मा फैक्टर बाइंड करेगा, सिग्मा फैक्टर जब बाइंड करेगा तब ये रिकॉग्नाइज कर पाएगा कि प्रमोटर साइट कहाँ पे है, तो प्रमोटर साइट पे ये बाइंड करेगा जाके आरएनए पॉलीमरेज, और वहाँ से इनिशिएशन हो जाएगा ट्रांसक्रिप्शन का। फिर ये स्ट्रक्चरल जीन पे पहुँच, स्ट्रक्चरल वाले यूनिट पे पहुँच जाएगा, स्ट्रक्चरल जीन बीच में जो होगा वहाँ पहुँच जाएगा, वहाँ से आरएनए का फॉर्मेशन करता रहेगा। फिर आगे आपका टर्मिनेशन साइट आ जाएगा, टर्मिनेशन साइट जब आ जाएगा तो वहाँ से एक रो फैक्टर बाइंड करेगा, किससे, आरएनए पॉलीमरेज से। जब आरएनए पॉलीमरेज से रो फैक्टर बाइंड कर जाएगा तो ट्रांसक्रिप्शन की जो प्रोसेस है वो रुक जाएगी। तो ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट कराने के लिए आरएनए पॉलीमरेज को किसकी ज़रूरत होती है, सिग्मा फैक्टर की, और ट्रांसक्रिप्शन को बंद करने के लिए किस किसकी ज़रूरत होती है, रो फैक्टर की। जब जब आरएनए पॉलीमरेज से सिग्मा फैक्टर जुड़ेगा तो ये ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए प्रमोटर साइट से जुड़ जाएगा और स्ट्रक्चरल जीन का ट्रांसक्रिप्शन करना स्टार्ट कर देगा। फिर जब ट्रांसक्रिप्शन पूरा होने वाला होगा तो वहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज से एक रो फैक्टर जुड़ जाएगा कि वो इसको क्या कराएगा, ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस को रोक देगा। तो यहाँ पे इस डायग्राम में वही दिखाया गया है। जो आपका ट्रांसक्रिप्शन है उसके तीन स्टेप हैं मेन, कौन कौन से हैं, इनिशिएशन है, इलांगेशन है और टर्मिनेशन है। इनिशिएशन में वही आपका जो प्रमोटर से आरएनए पॉलीमरेज जुड़ेगा कि वही आपका इनिशिएशन है। इलांगेशन क्या है, जो स्ट्रक्चरल जीन का ट्रांसक्रिप्शन होगा जिससे आरएनए बनेगा वो इलांगेशन है। टर्मिनेशन का मतलब जब प्रोसेस ये रुक जाएगा उसको टर्मिनेशन बोलेंगे। तो यहाँ पे देखो दिया भी है, ये आपका क्या है, प्रमोटर साइट है। यहाँ पे ये ये पूरा आरएनए का एक जीन है, मान लो इसका ट्रांसक्रिप्शन होना है, छोटा सा पार्ट है ये डीएनए का, इसका ट्रांसक्रिप्शन होना है। तो ये आपका प्रमोटर साइट है, ये बीच में स्ट्रक्चरल जीन है, इससे आरएनए बनेगा और ये टर्मिनेशन साइट है। अब आपका आरएनए पॉलीमरेज वहाँ प्रेजेंट है, आरएनए पॉलीमरेज से अब ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट कराना है, तो इससे ये सिग्मा फैक्टर आपका आरएनए पॉलीमरेज से जुड़ जाएगा के ये यहाँ पे वही लिखा है।
Sigma factor along with RNA polymerase can identify promoter. Sigma factor जब आरएनए पॉलीमरेज से जुड़ जाएगा तो ये जो प्रमोटर साइट है जहाँ से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है उसको पहचान लेगा और वहाँ से जुड़ जाएगा। ये यहाँ पे दिया है आरएनए पॉलीमरेज से जब सिग्मा फैक्टर जुड़ेगा तो bind at promoter promoter site पे ये आरएनए पॉलीमरेज बाइंड कर जाएगा और small piece of RNA form, फिर एक बहुत छोटा सा पीस आरएनए का फॉर्म होगा, बनेगा और सिग्मा फैक्टर वहाँ से लीव हो जाएगा, वहाँ से निकल जाएगा। जिसे ट्रांसक्रिप्शन में प्रमोटर साइट पे सिग्मा फैक्टर का काम है उसको जोड़ना। ये ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है, ये इसकी प्रमोटर साइट है। यहाँ पे जो सिग्मा फैक्टर का काम क्या है, आरएनए पॉलीमरेज को वहाँ पे जोड़ना। जब वहाँ पे वो जुड़ जाएगा उसको पता चल जाएगा यहाँ से ट्रांसक्रिप्शन करना है हमें, फिर थोड़ा ट्रांसक्रिप्शन होगा, कुछ आरएनए का पार्ट बनेगा, आरएनए के न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ेंगे, फिर वहाँ से सिग्मा फैक्टर आपका बाहर आ जाएगा और आरएनए पॉलीमरेज आपका ट्रांसक्रिप्शन पूरे स्ट्रक्चरल जीन का कर देगा। अब वहाँ सिग्मा फैक्टर साथ में नहीं होगा। सिग्मा फैक्टर का केवल इतना काम है कि उसको आइडेंटिफाई करवाना, प्रमोटर साइट से जोड़ना आरएनए पॉलीमरेज को। जब जुड़ जाएगा तो सिग्मा फैक्टर वहाँ से निकल आएगा, फिर आपका आरएनए पॉलीमरेज ही पूरा आरएनए बनाएगा। अगला प्रोसेस है आपका इलोंगेशन। अब इलोंगेशन क्या होता है, अब वही प्रमोटर साइट पे जुड़ गया था, जुड़वा दिया था आपके सिग्मा फैक्टर ने आरएनए पॉलीमरेज को। अब आरएनए पॉलीमरेज का काम क्या है, अनविंडिंग भी करेगा, मतलब जो बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड है डीएनए के उनको भी उनको कट करता जाएगा और नए आरएनए का उस पर टेम्पलेट वाले स्टैंड पे आरएनए का फॉर्मेशन भी करता जाएगा, आरएनए का ये टेम्पलेट वाले स्टैंड पे फॉर्मेशन भी करता जाएगा और साथ में पीछे का जितने का ट्रांसक्रिप्शन हो गया है उसको फिर से वहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग करा देगा। अब ये दो डीएनए के दोनों स्टैंड होते हैं, उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं ना, इनको कट करेगा यही आपका आरएनए पॉलीमरेज ही, और जितने पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा उतना पीछे का जो ये है इसको बंद करता भी जाएगा यही आरएनए पॉलीमरेज। तो देखो ये अलग अलग डायग्राम बने हैं यहाँ पे, ये इसमें दिखा रहा है ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो गया है, ये स्ट्रक्चरल जीन पे ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है और इतने पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो गया है। तो वहाँ पे जो आपका आरएनए पॉलीमरेज है उसने इधर वाले डीएनए को फिर से हाइड्रोजन बॉन्ड इधर बना दिए हैं, इसको फिर से बंद कर दिया है और ये ट्रांसक्रिप्शन बबल जैसा स्ट्रक्चर बन जाएगा यहाँ पे बीच में एक बबल जैसा ट्रांसक्रिप्शन चलता रहेगा। फिर देखो इतने पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो चुका है, इससे नया आरएनए बन चुका है, तो इसको आरएनए पॉलीमरेज ने आपके बंद कर दिया है। अब आगे के पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है तो उतना ही ये डीएनए खुला है, यहाँ के हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हैं और पीछे के हाइड्रोजन बॉन्ड फिर से बना दिए हैं किसने, आरएनए पॉलीमरेज ने। फिर ये टर्मिनेशन साइड पे पहुँच जाएगा जब आरएनए पॉलीमरेज, तो वहाँ इससे रो फैक्टर जुड़ जाएगा। रो फैक्टर क्या करेगा, इसके ट्रांसक्रिप्शन को रोक देगा। तो यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है आपका, only R N A polymerase required होता है एलोंगेशन में। At one side DNA unwind, एक, एक तरफ डीएनए को अनविंड भी करता है, देखो यहाँ से अनविंड भी कर रहा है, और अदर साइड रिविंड, ये रिविंड भी कर रहा है, यहाँ से जोड़ता भी जा रहा है। जितने पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो गया उतने पार्ट को फिर से वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वहाँ पे करा दे रहा है। अब प्रमोस, प्रमोटर साइट ये जब जुड़ा आपका आरएनए पॉलीमरेज तो उसको क्या बोले हम लोग, इनिशिएशन। फिर उसके बाद हुआ इलांगेशन। अब हम लोग आ गए हैं टर्मिनेशन पे। अब ये पूरे देखो यहाँ से यहाँ तक के डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन हो चुका है, जितना आपका जीन था ये वाला, इसमें इतने वाले पार्ट का ट्रांसक्रिप्शन हो चुका है, तो इतने वाले पार्ट को उसी आरएनए पॉलीमरेज ने ही इसको बंद भी कर दिया है, इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग फिर से करवा दी है। अब ये आरएनए पॉलीमरेज पहुंच गया टर्मिनेट टर्मिनेशन साइट पे। अब यहाँ से इससे ये रो फैक्टर जुड़ गया आके, यहाँ से रो फैक्टर जब जुड़ जाएगा आके तो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस रुक जाएगा। ये यहाँ पे लिखा है rho factor bind with RNA polymerase, RNA leave कर जाएगा, जो डीएनए का स्टैंड है, डीएनए का कौन सा strand, three prime to five prime मतलब टेम्पलेट वाला स्टैंड, वहाँ से जो आरएनए है वो लीव कर जाएगा। लीव का मतलब वहाँ से हट जाएगा, छोड़ देगा उसको, और आरएनए पॉलीमरेज डीएनए को क्लोज कर देगा। डीएनए का जो स्टैंड खुल गए थे, उनके हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हुए थे, उनको भी बंद कर देगा, और फिर आरएनए आरएनए पॉलीमरेज भी वहाँ से बाहर आ जाएगा। तो आपका ये ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस पूरा हो जाएगा। तो ये आपका जो डीएनए से आरएनए बना, आरएनए से फिर प्रोटीन बनती है, तो डीएनए से आरएनए कैसे बनता है वो वो वाला पूरा प्रोसेस हम लोगों ने देख लिया है। अब ट्रांस ये जो हमने देखा है तो डीएनए से डायरेक्ट आरएनए, डायरेक्ट एमआरएनए बन गया है, ये वाला आपका प्रोकैरियोटिक सेल का भी देखा है। और जो यूकैरियोटिक सेल में होता है उसमें भी प्रोसेस बिल्कुल सेम है, बट उसमें डीएनए से डायरेक्ट एमआरएनए का फॉर्मेशन नहीं होता है, उसमें पहले एचएनआरएनए बनता है। डीएनए से एचएनआरएनए बनता है, उसको बोलते हैं हेट्रोजीनस आरएनए। अब हेट्रोजीनस आरएनए क्या होता है, देखो जो अभी पढ़ा है हमने उसमें डीएनए से आरएनए बना है, डीएनए से आरएनए ये वाला बन गया सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए, इस पर केवल एक्सॉन्स प्रेजेंट हैं। क्या प्रेजेंट हैं, एक्सॉन्स। एक्सॉन्स मतलब पूरा इसका डीएनए जो है वो फंक्शनल है। जो प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए से आरएनए एमआरएनए बनता है, डायरेक्ट एमआरएनए बन जाता है, वो पूरा फंक्शनल होता है। और डीएनए से आरएनए जब यूकैरियोटिक सेल में बनता है तो वहाँ डीएनए में बीच बीच में नॉन फंक्शनल पार्ट भी जुड़े होते हैं, उनको बोलते हैं इंट्रॉन्स। फिर उनको रिमूव किया जाता है, उसको बोलते हैं स्प्लाइसिंग। फिर उसके बाद आपका एमआरएनए बनता है। तो ट्रांसक्रिप्शन, यही ट्रांसक्रिप्शन अगर यूकैरियोटिक सेल में हुआ होता तो पहले आरएनए नहीं बनता, पहले एचएनआरएनए बनता, डायरेक्ट एमआरएनए नहीं बनता है वहाँ पे। Transcription in eukaryotes, H N R N A and post transcriptional modification. Eukaryotic cell में डीएनए से H N R N A बनेगा, फिर H N R N A से एम आर एन ए बनेगा, और प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए से डायरेक्ट एम आर एन ए बन जाएगा। डीएनए से H N R N A बना, इसमें एक्सॉन इंट्रॉन दोनों प्रेजेंट हैं, और ये कहाँ प्रेजेंट है, न्यूक्लियस में। अब इसका मॉडिफिकेशन करेंगे, यहाँ से इंट्रॉन जो हैं, इंट्रॉन्स नॉन फंक्शनल पार्ट हैं, बीच जीन के बीच बीच में जुड़े हैं, उनको वहाँ से रिमूव करेंगे, फिर इसको, फिर इससे एम आर एन ए बनेगा, और ये कहाँ चला जाएगा, साइटोप्लाज्म में। एम आर एन ए में केवल एक्सॉन्स प्रेजेंट होंगे, H N R N में, H N R N A में दोनों प्रेजेंट होंगे। तो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन ये किसके लिए होता है, यूकैरियोटिक सेल में होता है, ये प्रोकैरियोटिक सेल में नहीं होता। इसके होते हैं आपके थ्री स्टेप, तीन स्टेप हैं आपके। पहला है कैपिंग, कैपिंग, दूसरा है टेलिंग, तीसरा होता है स्प्लाइसिंग। कैपिंग में क्या करते हैं, a nucleotide seven methyl G T P guanosine triphosphate add at five prime end, जो आपका डीएनए से एच एन आर एन ए बना है यूकैरियोटिक सेल में, एच एन आर एन ए मतलब हेट्रोजेनस आर एन ए, उसमें कुछ बीच बीच में नॉन फंक्शनल पार्ट जुड़े हैं जिनको बोल रहे हैं इंट्रॉन। किसी जीन के बीच में नॉन फंक्शनल पार्ट जुड़े हैं तो उनका ट्रांसक्रिप्शन तो होगा नहीं, तो उनको वहाँ से बाहर निकालना है। क्यों बाहर निकालना है? क्योंकि वो नॉन फंक्शनल हैं, जीन को ख़राब कर रहे हैं बीच में, तो इनको ये यूकैरियोटिक सेल में ही होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल में ये जो आपके इंट्रॉन्स वाले पार्ट हैं ये नहीं होते, वहाँ डायरेक्ट आरएनए बन जाता है, वहाँ ये इंट्रॉन्स इंट्रॉन्स नहीं होते हैं। जो फंक्शनल पार्ट होता है डीएनए का उसको बोलते हैं एक्सॉन, और जो नॉन फंक्शनल पार्ट होता है उसको बोलते हैं introns. Introns only present in eukaryotic cell, pro, prokaryotic cell में केवल एक्सॉन्स ही होते हैं। अब इनको यूकैरियोटिक सेल में जब बनता है ये, तब इनको रिमूव करना है, तो इनको रिमूव कैसे करते हैं, कैपिंग करेंगे। कैपिंग में क्या होता है, जो आपका आरएनए है उसके फाइव प्राइम एंड से सेवन मेथिल मिथाइल जीटीपी जोड़ते हैं और टेलिंग करते हैं उसकी। टेलिंग में क्या करते हैं, एडेनाइलेट के रेजिड्यू 200 से 300 एडेनाइलेट के जो रेजिड्यू हैं वो थ्री प्राइम एंड पे जोड़े जाते हैं। ये सेल के अंदर सब अपने आप चलता है, ये हमें अब कुछ थोड़ी जोड़ना है, ये सेल के अंदर अपने आप पूरा प्रोसेस होता है। यूकैरियोटिक सेल में कैपिंग टेलिंग ये सब यूकैरियोटिक सेल में होता है, प्रोकैरियोटिक सेल में ये कुछ नहीं होता है। तो फाइव प्राइम एंड पे सेवन मेथिल जीटीपी से कैपिंग करते हैं और थ्री प्राइम एंड पे पॉली एडेनाइलेट की एक टेल बनाते हैं तो 200 से 300 एडेनाइलेट के रेजिड्यू से, फिर इसकी स्प्लाइसिंग कराते हैं। स्प्लाइसिंग कैसे होती है? स्प्लाइसिंग का मतलब होता है रिमूवल ऑफ इंट्रॉन्स। जो यूकैरियोटिक सेल है, सेल है उसमें जो डीएनए से एचएनआरएनए बना है, डायरेक्ट एमआरएनए नहीं बनता है वहाँ, उसमें कुछ ये नॉन फंक्शनल पार्ट प्रेजेंट हैं। अब इनको रिमूव करना है, उसके लिए हमने क्या किया, कैपिंग की, टेलिंग की और स्प्लाइसिंग करेंगे। अब स्प्लाइसिंग में क्या होता है, ये जो आपके इंट्रॉन्स वाले पार्ट हैं, नॉन फंक्शनल पार्ट हैं, यहाँ से एस एन आर एन ए जुड़ता आके है और कुछ प्रोटीन्स जुड़ती आती हैं, और इसको यहाँ से जो इंट्रॉन्स हैं इनको ये एक कॉम्प्लेक्स बन के कॉम्प्लेक्स बनता है वो, और ये यहाँ से रिमूव हो जाते हैं। फिर जब ये यहाँ से रिमूव हो जाते हैं तब उसको बोलते हैं एम आर एन ए या प्रोसेस्ड आर एन ए। ये प्रोसेस किसमें पूरा चलता है, इंट्रॉन्स को रिमूव करने वाला यूकैरियोटिक सेल में चलता है। ये बार बार क्यों बोल रहे हैं, ये आप लोग भूल जाएंगे। Introns not present in processed RNA. अब जो यूकैरियोटिक सेल में उसका मॉडिफिकेशन हो गया है एच एन आर एन ए का, उससे एम आर एन ए बन चुका है आपका। ये यहाँ पे वही डायग्राम में बना है, जो यूकैरियोटिक सेल में ट्रांसक्रिप्शन हुआ था उसे डायरेक्ट एम आर एन ए नहीं बना था, ये इस टाइप का कुछ आर एन ए बना था, इसमें बीच बीच में ये इंट्रांस प्रेजेंट थे, ये नॉन फंक्शनल पार्ट होते हैं। इनकी कैपिंग टेलिंग करके इनको, इनमें सेवन मिथाइल जी टी पी जोड़ा गया फाइव प्राइम एंड पे, थ्री प्राइम पे पॉली एडेनाइलेट की चैन, एक चैन बनाई गई, टेल बनाई गई, फिर वहाँ से एस एन आर एन ए जुड़ता आके है इन्हीं इंट्रान वाले पार्ट से और इनको रिमूव करा देता है, इनको यहाँ से निकाल देता है। ये जो इंट्रांस है, रिमूवल ऑफ इंट्रांस को क्या बोलते हैं हम लोग, स्प्लाइसिंग। स्प्लाइसिंग स्टार्ट होगी, ये यहाँ से देखो निकलने लगे हैं इंट्रांस वाले पार्ट।
और ये नॉर्मल वाला एमआरएनए बन गया है, जैसे प्रोकैरियोटिक सेल में बनता है। तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के ट्रांसक्रिप्शन में मेन डिफरेंस क्या है? मेन डिफरेंस यही है, प्रोकैरियोटिक सेल मतलब कोई बैक्टीरिया की सेल, मान लो ई कोलाई बैक्टीरिया की है, एस्चेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया की सेल है और एक ह्यूमन सेल है। अब ई कोलाई बैक्टीरिया की जो सेल है उसमें डीएनए से आरएनए बनेगा, उसमें डायरेक्ट एमआरएनए बन जाएगा। इसमें केवल एक्सॉन्स प्रेजेंट होंगे। एक्सॉन्स का मतलब जो डीएनए का फंक्शनल पार्ट है, कोडिंग स्टैंड है, वही केवल फंक्शनल वाला पार्ट इसमें प्रेजेंट होता है। किसमें? प्रोकैरियोटिक सेल में केवल एक्सॉन्स ही होता है उसमें। और ह्यूमन सेल है या कोई यूकैरियोटिक सेल है उसमें डीएनए से पहले बनता है H N R N A. H N R N A में कुछ जो H N R N A बनेगा उसमें बीच बीच में नॉन फंक्शनल पार्ट भी जुड़ा होता है। अब इसी का रिमूवल किया जाता है, मतलब इसका मॉडिफिकेशन किया जाता है, तब एम आर एन ए बनता है। इसको मॉडिफिकेशन को क्या बोलते हैं? स्प्लाइसिंग। तब इसमें केवल जब एक्सॉन्स केवल बचते हैं तब ये आपका ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस कंप्लीट माना जाता है यूकैरियोटिक सेल में। तो प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए से डायरेक्ट एमआरएनए, इसमें केवल एक्सॉन्स प्रेजेंट हैं, और यूकैरियोटिक सेल में एक्सॉन इंट्रॉन दोनों होते हैं, इंट्रॉन नॉन फंक्शनल है इसलिए प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो पाएगी, इसलिए इनके एंट्रांस वाले पार्ट हैं इनको रिमूव कराया जाता है। इन इसकी तीन स्टेप हैं, कैपिंग, टेलिंग और स्प्लाइसिंग। फिर फिर इससे एमआरएनए बनाया जाता है। अब, अब एमआरएनए से आगे इसका ट्रांसलेशन करके प्रोटीन बनाई बनाई जाएगी। तो प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल के ट्रांसक्रिप्शन में क्या डिफरेंस है, पूरा ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस कैसे चलता है, वो आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा। ये आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो आप ग्रुप से इसको डाउनलोड कर सक, कर सकते हैं। Okay, thank you.